Hello friends, welcome to my channel almighty legal service. आज हम बात करेंगे एक ऐसी योजना की जो सरकार द्वारा बेटियों के लिए चलाई जा रही है। इस योजना को बेसिकली बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया है। इस योजना को नाम दिया गया है सुकन्या समृद्धि योजना। इस पर डिस्कस करने से पहले मैं कहना चाहूंगी, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe my channel for your support और बगल में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दे ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। हेलो फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए हम अपने डिस्कशन पर आते हैं। जो हमारा टॉपिक है सुकन्या समृद्धि योजना, ये हमारी गवर्नमेंट ने 2015 में स्टार्ट की थी, जिसके थ्रू कोई भी माता पिता जिसकी beti 14 साल से कम उम्र की है वो अपनी beti के नाम पर इस योजना का फायदा उठा सकते हैं और कम पैसे में अपनी beti के लिए अधिक जमा किए हुए इंटरेस्ट पर, अधिक इंटरेस्ट पर पैसे ले सकते हैं बिना टैक्स कटे हुए। इस योजना के तहत कोई भी माता पिता या गार्डियन जिसके बच्चे की उम्र ती-, तीन साल या तीन साल से ज़्यादा है लेकिन चौदह साल से कम है, उस बच्चे के नाम पर सुकन्या समृद्धि योजना के तहत हर महीने एक हज़ार जमा करवाना होगा और चौदह साल तक इसको जमा करते रहना है। पंद्रहवें साल में, चौदह साल के बाद इसको जमा नहीं करवाना है और वो इक्कीस साल तक मेच्योरिटी पूरे होने पर छः लाख रुपए गवर्नमेंट के थ्रू उन्हें मिलेगी। इस योजना के तहत पहले एक हज़ार से अकाउंट खुलवाने का प्रावधान था, बट तेईस जुलाई 2018 को ढाई सौ रुपये कर दिए गए हैं। उसमें थोड़ी संशोधन की गई है क्योंकि ये ज़्यादातर, इससे इसका जो लाभ था ये मिडिल क्लास या अपर क्लास ये सारे उठा रहे थे, बट जो छोटे-छोटे तबके हैं, जो, जो हमारे बेसिकली हमारा इंडिया बहुत ही, अ, मतलब गरीबी रेखा के अंदर आता है, तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हज़ार रुपये जमा नहीं करवा सकते, वो ढाई सौ, तीन सौ ऐसे जमा करवा सकते हैं। तो ये उनके लिए खुशखबरी की बात है कि उनके लिए, अ, एक नया संशोधन किया गया है इसके अंदर और कहा गया कि अब वो ढाई सौ रुपये से ये अकाउंट खुलवा सकते हैं और ढाई सौ रुपये से वो जमा करवा सकते हैं और उनका सारे रूल्स वही होंगे और उनको भी नाइन पॉइंट वन से लेकर एट तक का जो इंटरेस्ट बनता है उसके थ्रू उनको पैसे जब मैच्योरिटी पूरी होगी तो वो पैसे मिलेंगे। इसमें हर महीने ढाई सौ से, अ, लेकर डेढ़ लाख तक जमा करवाया जा सकता है। ये अकाउंट ऑथराइज्ड बैंक या पोस्ट ऑफिस में खुलवाई जाती है, खुलती है। अब बात आती है कि अगर कुछ लोग ऐसे हैं जिसने दो मंथ जमा कर दिए पैसे, अब उनके पास, अ, दो तीन मंथ स्किप कर दिया, फिर वो जमा करवाना चाहते हैं या नहीं पैसे तो उन्होंने जमा नहीं करवाया पर कुछ महीनों के बाद उनको अब फिर से जमा करवाना है, तो ऐसे में क्या होगा? क्या उनका ये जो योजना है ये चलता रहेगा या बंद कर दी जाएगी? तो फ्रेंड्स, इसके लिए, अ, एक सुविधा ये दी गई है कि अगर आप दो तीन महीने स्किप करते हो या कुछ महीने स्किप कर देते हैं, आप नहीं दे पाते हैं पैसे, अ, तो उसमें पचास रुपये पेनल्टी के साथ आपको फिर नेक्स्ट मंथ तक, नेक्स्ट मंथ या जब तक आपने अमाउंट जमा नहीं करवाए थे उनके पेनल्टी पचास रुपये के थ्रू ली जाएगी, पचास रुपये के बैलेंस में ली जाएगी और फिर आपका कंटिन्यू आगे जैसे आप उसको जमा करवाना चाहते हैं वैसे वो जमा होता रहेगा सिर्फ चौदह साल तक। चौदह साल के बाद फिर आपका वो अकाउंट क्लोज हो जाएगा और जब आपकी beti इक्कीस साल की होगी तो वो मेच्योरिटी हो जाएगी पूरी उस अकाउंट की और वो अमाउंट उसको आपको 9.1 या 8 पॉइंट समथिंग के अकॉर्डिंग आपको वो इंटरेस्ट रेट के साथ बिना टैक्स कटे हुए, बिना जीएसटी के आपको वो पूरे अमाउंट मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये था सुकन्या समृद्धि योजना। एक्चुअली में मैंने ये इसलिए बनाया था क्योंकि बेटियों के लिए बेसिकली बनाया गया है ये योजना और I hope जो भी मेरे व्यूअर्स हैं उनको भी ये देखनी चाहिए, because law में ज़्यादातर ऐसे लोग आते हैं जो परेशान ही होते हैं, तो उनके लिए ये एक अच्छी न्यूज़ थी। तो मैंने सोचा इसीलिए इस पर एक वीडियो बना करके आप लोगों को अवेयर कर दूं कि जिनके पास बेटियां हैं वो थोड़े से इन सब चीज़ों पर भी ध्यान दें और ऐसी योजनाओं का फ़ायदा उठाएं। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर कोई आपको प्रॉब्लम लग रही है, कोई कुछ डाउट है तो आप मुझे नीचे में कमेंट कर सकते हैं और अपने सपोर्ट ऐसे ही करते रहें। Thank you, have a nice time, bye bye.